Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ। अगर आप एक रिलेशनशिप में हैं और उस रिलेशनशिप में Aapke Partner क्लियरली आपसे कुछ भी नहीं कह रहे हैं तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि Aapke Partner Aapko Kya Batana Chahte Hain. आज की रीडिंग एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में हैं, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। ओके, सो आइए जानते हैं कि Aapke Partner Aapko Kya Batana Chahte Hain. सो, सबसे पहले तो Aapke Partner आपको ये कहना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं आपको कि उन्हें हर वक्त के साथ आपके प्यार की रियलाइजेशन जो है वो बहुत स्ट्रांग होती चली जा रही है। Aapke Partner को इस बात का एहसास हो रहा है कि आपसे बेहतर जीवन साथी उन्हें कभी भी कोई नहीं मिल सकता है और वो सिंसेरिटी के साथ आपके साथ अब अपना ये रिलेशनशिप निभाना चाहते हैं। वो मॉडेस्टी के साथ आपको प्यार करना चाहते हैं, वो अपनी लॉयल्टी आपकी तरफ शो करना चाहते हैं। Aapke Partner आपको सबके सामने अपनाना चाहते हैं और वो आपको ये भी बता रहे हैं कि इस बारे में वो अक्सर किसी से बात करते हैं और वो पर्सन उन्हें ये गाइडेंस दे रहा है कि अभी ये सही वक्त नहीं है। अगर वो अचानक से आपके साथ बात करेंगे तो आपके मन में भी बहुत सारे सवाल होंगे। Aapke Partner को पहले अपने जीवन में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनने की ज़रूरत है, तभी Aapke Partner आपकी तरफ वापस लौट सकते हैं। Aapke Partner आपको ये बताना चाहते हैं कि वो इस रिलेशनशिप को लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल है।
वो एक डिसीजन बना चुके हैं कि उन्हें अपना जीवन आपके साथ ही स्पेंड करना है। आपने अपने इस रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा इनपुट दिए हैं, लेकिन आपके पार्टनर आपकी तरफ अपना कोई भी फर्ज नहीं निभा पाए। आपके पार्टनर आपके साथ यूनियन चाह रहे हैं। आपने इस रिलेशनशिप में कभी भी अपने बारे में नहीं सोचा, हमेशा अपने पार्टनर के बारे में सोचा। आपने अपने पार्टनर को स्पेस दी और आपके पार्टनर ने उस स्पेस का गलत फायदा उठाया है। आपके पार्टनर आपको ये भी बताना चाहते हैं कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि इस रिलेशनशिप में एक ऐसा टाइम भी आएगा जब वो आपको देखने के लिए ही तरसेंगे, जब वो आपको ये एहसास दिला देंगे कि आपके पार्टनर ने आपको छोड़ दिया है। उन्होंने कभी नहीं ये सोचा था कि आपको ये इतनी गंदी फीलिंग आपके पार्टनर की वजह से महसूस होगी। आपके पार्टनर को ऐसा फील हो रहा है कि ये रिश्ता उनके हाथ से छूटता चला जा रहा है। जितना ज़्यादा वो इस रिश्ते में वक्त ले रहे हैं उतना ही आप दोनों के बीच में गैप बढ़ता चला जा रहा है। वो ये चीज़ आपको बताना चाहते हैं, लेकिन वो क्या करें उन्हें ये चीज़ समझ नहीं आती है। आप ये मत सोचिए कि उनके लिए डिसीजन मेकिंग टफ है कि उन्हें आपको चूज करना है या किसी और को चूज करना है। एक्चुअली वो आपको चूज कर चुके हैं, बस फैसला ये बनाना है कि आपकी तरफ चलना किस तरह से है, आपको किस तरह से अपनी लाइफ की हर एक सिचुएशन के बारे में बताना है, कैसे इस रिलेशनशिप को बैलेंस करना है, कैसे आपका विश्वास दोबारा से जीतना है। इसके बारे में आपके पार्टनर अक्सर जगल करते रहते हैं और उनके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग हैं जो उन्हें इस जगलिंग एनर्जी से बाहर निकलने का मौका ही नहीं देते। ठीक है, आपके पार्टनर को इस बारे में कोई शंका नहीं है कि वो अपने जीवन में खुश सिर्फ और सिर्फ आपके साथ रह सकते हैं। आपके पार्टनर इस टाइम पर इस रिलेशनशिप के लिए बहुत ज़्यादा कंपैशनेट है और कुछ अच्छी चॉइसेस अपनी लाइफ में बनाना चाह रहे हैं, कुछ अच्छे रास्तों का चयन वो करना चाह रहे हैं, इसलिए अपने आप को इमोशनली आपके सामने वो एक्सप्रेस नहीं करना चाहते, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि अगर उन्होंने आपके सामने खुद को एक इमोशनली एक्सप्रेस कर दिया तो वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाएंगे, क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशंस आपके पार्टनर से बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी और इस टाइम पर आपके पार्टनर शायद आपकी एक्सपेक्टेशंस को पूरा नहीं कर सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ें आपके पार्टनर आपको बताना चाहते हैं। देखिए, आपके पार्टनर के अंदर एक अलग सी ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। ये जितनी भी एनर्जीज निकल कर आई हैं जो अभी तक मैंने आपको बताई हैं, ये उनके हार्ट चक्रा की एनर्जी है जो कि बहुत स्ट्रांग है, बहुत स्टेबल एनर्जीज है। लेकिन आपके पार्टनर के इर्द गिर्द ना कुछ ऐसे चेंजेस हो रहे हैं जिस पर आपके पार्टनर का कंट्रोल नहीं है।
Aapke Partner आपको वो अपने अराउंड के मिजरेबल चेंजेस के बारे में भी बताना चाहते हैं। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि उनकी लाइफ के अंदर कुछ ऐसे बदलाव हो रहे हैं जो उनकी समझ में नहीं आ रहे। उनके फाइनेंसेस अच्छे नहीं हैं, उनकी हेल्थ अच्छी नहीं रहती है, उनके घर परिवार वालों के साथ उनके रिश्ते बिगड़ते चले जा रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि उनके जीवन खत्म हो रहा है, वो एक नेगेटिव जोन की तरफ जाते चले जा रहे हैं। ये चीज आपके पार्टनर आपको बताना चाहते हैं, लेकिन अगर ये चीजें वो आपको डायरेक्टली बताएंगे तो उन्हें ऐसा महसूस होता है कि आप ये सोचेंगे कि वो आपकी सिंपैथी गेन करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपके पार्टनर आपकी सिंपैथी नहीं, आपका प्यार और आपका साथ चाहते हैं। अब आप ये चीज कहेंगे कि मैम हम तो हमारे पार्टनर का साथ देने के लिए तैयार हैं, लेकिन स्टैंड तो उन्हें लेना पड़ेगा ना, सिर्फ इमोशंस रखने भर से तो कुछ नहीं होगा। मैं आपकी बात के साथ बिल्कुल एग्री करती हूँ, सिर्फ इमोशन रखने से कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन आपके पार्टनर को ना अपनी लाइफ में जो चीजें चल रही हैं उस पर बिल्कुल भी क्लैरिटी नहीं है। आपके पार्टनर के अराउंड बहुत सारी चीजें ऐसी हो रही हैं जिसमें आपके पार्टनर ना फंसते चले जा रहे हैं। आपके पार्टनर को प्यार को लेकर कोई शंका नहीं है, लेकिन अपनी लाइफ के पाथ को चूज करने में उन्हें बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। आज के टाइम पर आपके पार्टनर ने ये बात ठान ली है कि इस रिलेशनशिप को वो बेहतर बनाएंगे, पर किस तरह से बेहतर बनाएंगे? क्योंकि जब भी वो इस रिलेशनशिप की तरफ को मूव करने की कोशिश करते हैं तभी उनके सामने बहुत सारे चैलेंजेस आकर खड़े हो जाते हैं और उन्हें एक बार सोचने के लिए मजबूर करते हैं, क्या ये टाइम सही है इमोशंस पर इन्वेस्ट करने के लिए? आपके पार्टनर आपको लेकर किसी तरह के क्वेश्चन मार्क की एनर्जीज में नहीं घिरे हुए हैं। आपके पार्टनर को जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो अपने इर्द गिर्द वाली प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि आपके पार्टनर को ब्रेन ड्रेन करने के लिए कोई पर्सन उनके साथ जुड़ा हुआ है जो उन्हें ये यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा है कि जितनी ज़्यादा डिस्टर्बेंस उनकी ज़िंदगी में है ना, उतनी ही ज़्यादा डिस्टर्बेंस इस रिलेशनशिप में अब हो चुकी है। शायद आपने ही उनके साथ इस रिलेशनशिप से मूव ऑन कर लिया है, अब आप इस रिलेशनशिप में अपने पार्टनर का इंतज़ार नहीं कर रहे हैं, ये कोई और पर्सन उनके दिमाग में डाल रहा है और उन्हें ऐसा लग रहा है कि अब इस रिलेशनशिप को वो प्रोडक्टिविटी की ओर नहीं लेकर जा सकते हैं, अब ये रिलेशनशिप अनप्रोडक्टिव हो गया है, अब चीज़ों को वो रिवर्स नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और ये चेंजेस ना आपके पार्टनर के अंदर बहुत अचानक से आते हैं, इन चेंजेस को आपके पार्टनर आपको नहीं बता पा रहे हैं।
Aapke Partner कुछ दिन पॉजिटिव एनर्जीज में रहते हैं, लेकिन उसके बाद एक साइक्लिक शिफ्ट आपके पार्टनर की एनर्जीज में आता है। आपके पार्टनर उस साइक्लिक शिफ्ट को ना आपके सामने अपने शब्दों में एक्सप्लेन करना चाहते हैं। वो साइक्लिक शिफ्ट एक्चुअली आपके पार्टनर को समझ नहीं आता, क्यों बदलाव हुए, क्यों आपके पार्टनर की जिंदगी के अंदर हर एक चीज एक लो जोन में जानी शुरू हो गई। ये चीजें आपके पार्टनर को समझ में बिल्कुल भी नहीं आती हैं। ठीक है, आपके पार्टनर इस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा रिसेंटमेंट की एनर्जीज में हैं। आपको ये चीज़ नज़र आ रही होगी कि आपके पार्टनर आपके लिए या इस रिश्ते के लिए कोई भी डिसीजन नहीं बना रहे हैं। उसका कारण ये है कि आपके पार्टनर की जो एनर्जीज है ना, वो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव है। आपके पार्टनर का ऑरा जो है वो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव है। आपके पार्टनर इस टाइम पर एक डिनाइल की एनर्जीज के अंदर एंटर कर चुके हैं और उनको ऐसा लगता है कि आप उनकी तरफ को बढ़ना नहीं चाहते। तो आपके पार्टनर आपको ये बताना चाहते हैं कि वो आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, आप उनको लेकर कोई भी नेगेटिव परसेप्शन मत बनाइए। आपके पार्टनर आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन आपके पार्टनर को ये चीज़ नहीं पता है कि आपके उनके बारे में इतना नेगेटिव नहीं सोचते हैं। ठीक है, आपके पार्टनर को ये अपने आप से महसूस होता है कि नहीं, आप उनको लेकर कुछ जजमेंट्स बना चुके हैं। ये सब कुछ कहाँ से आ रहा है? ये इस पर्सन से आ रहा है। आपके पार्टनर को कोई मिसगाइड कर रहा है और ये थर्ड पार्टी एनर्जी है आपके पार्टनर के अराउंड। आपके पार्टनर के सामने इस थर्ड पार्टी का कोई भी असली चेहरा नहीं आया है, इस वजह से आपके पार्टनर इस पर्सन पर बहुत ज़्यादा यकीन करते हैं। इस पर्सन ने आपके पार्टनर को एक सेल्फ डाउट की एनर्जीज के अंदर डाला है। आपके पार्टनर को खुद पर ही विश्वास नहीं रहा। आप अपने पार्टनर के विजडम के ऊपर बहुत ज़्यादा रिलाई करते हैं, आप अपने पार्टनर की समझदारी पर यकीन रखते हैं, लेकिन आपके पार्टनर को खुद पर ही बिल्कुल भी यकीन नहीं है। आपके पार्टनर को ऐसा फील नहीं होता है कि वो इस रिश्ते के लिए कुछ पॉजिटिव कर पाएंगे। आपके पार्टनर करना बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। ये आपके रिश्ते का भी सच है और आपके पार्टनर आपको अपने फीलिंग्स को कम्प्लीटली बताना चाहते हैं, वो आपको खोना नहीं चाहते। उनके अंदर एक फियर, एक एंजाइटी की एनर्जी बढ़ती चली जा रही है। आपके पार्टनर को ऐसा लगता जा रहा है जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं वैसे वैसे आपके और उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो बढ़ता चला जा रहा है। अगर अब भी आप अपने पार्टनर को गलत ही समझना चाहते हैं तो वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। ठीक है, आपके इस रिलेशनशिप की एक्चुअल एनर्जीज क्या हैं, आइए वो जान लेते हैं। आपके इस रिलेशनशिप की एक्चुअल एनर्जीज क्या हैं।
आइए वो जान लेते हैं आपके इस रिलेशनशिप की एक्चुअल एनर्जीज क्या है, क्यों इतना उतार चढ़ाव है आपके इस रिश्ते में। डोर टू रोमांस का कार्ड है, हैप्पी फैमिली का कार्ड है, then is door to value का कार्ड है, the next is the sun का कार्ड है and bottom of the deck पर door to personal healing and happiness का कार्ड है। देखिए, आपके इस रिलेशनशिप में आपके जो पार्टनर हैं वो इस चीज़ के लिए बिल्कुल क्लियर हैं और वो ये चीज़ आपको बताना भी चाहते हैं कि वो आपके साथ ना एक अच्छी सी फैमिली बनाना चाह रहे हैं। वो आपके साथ रेनबो के सातों रंग की एनर्जीज को एंजॉय करना चाहते हैं। वो आपके साथ अपना दुख सुख जो है वो शेयर करना चाहते हैं। वो आपके साथ मैरिज करके अपनी फैमिली को एक्सटेंड करना चाहते हैं। ठीक है, ये बातें आपके पार्टनर आपको बताना चाहते हैं, ये उनकी तरफ से उनकी फीलिंग्स है, उनके दिल में सिर्फ और सिर्फ आप बसते हैं। बस अब फर्क यही रह गया है कि उनके दिल की एनर्जीज को, उनकी जो रोमांटिक फीलिंग्स हैं आपके लिए, उन फीलिंग्स को सप्रेस करने की कोशिश की जा रही है। उसका रीज़न ये है कि Aapke Partner के अराउंड कोई ऐसा पर्सन जुड़ा है जो Aapke Partner से किसी ना किसी तरीके का बेनिफिट उठा रहा है, जो पर्सन Aapke Partner की वजह से अपनी लाइफ में लग्जरीज एंजॉय कर रहा है। वो पर्सन ये नहीं चाहता है कि आप दोनों का रीयूनियन हो। Aapke Partner आपके साथ ना एक केयरफ्री होकर रिलेशनशिप निभाना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि आपके साथ बात करने में उन्हें अपना इतना दिमाग लगाने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ती है। वो हमेशा खुलकर आपके साथ हर एक चीज़ अपनी लाइफ के डिस्कस कर सकते हैं। तो Aapke Partner की तरफ से जो वाइब्रेशंस है ना इस रिलेशनशिप के, वो बहुत पॉजिटिव है। आप ये सोच रहे हैं कि अगर इतनी सब पॉजिटिविटी है तो फिर हमारे पार्टनर क्यों स्टेप नहीं लेते, क्योंकि यहाँ पर जिस पर्सन का बेनिफिट Aapke Partner के साथ जुड़ा हुआ है ना, उसने आपके दोनों के एक दूसरे की जिंदगी में आने के दरवाजे बंद किए हुए हैं। ठीक है, तो इस रिलेशनशिप में हीलिंग की ज़रूरत है, तभी इस रिलेशनशिप में आपको हैप्पीनेस महसूस हो पाएगी, तभी इस रिलेशनशिप में कुछ पॉजिटिविटी आप एक्सपीरियंस कर पाएंगे, नहीं तो ये चीज़ पॉसिबल कभी हो ही नहीं पाएगी। इस बात को समझ लीजिए। ठीक है, आप इस रिलेशनशिप को लेकर जितना मर्जी भटकते रहिए, जब तक इस रिलेशनशिप में वो जो ब्लॉकेजेस हैं, जो वो दरवाजे बंद हुए हैं, वो दरवाजे नहीं खुलते हैं, तब तक इस रिलेशनशिप में आप अपने पार्टनर की तरफ से जो उनके हार्ट चक्रा से वाइब्रेशंस निकल रही हैं उसे रिसीव कभी नहीं कर पाएंगे। सो, अगर आपको ऐसा लगता है कि सच में Aapke Partner आपके लिए ही बने हैं, आप अपने पार्टनर के लिए ही बने हैं और आप उनके साथ अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाहते हैं, तो आपको अपने पार्टनर के लिए एक रीडिंग लेनी चाहिए। रीडिंग में आप अपने पार्टनर की ब्लॉकेजेस को जानने की कोशिश कीजिए। अकॉर्डिंगली आप अपने पार्टनर के लिए कोई हीलिंग का प्रोसेस या फिर कोई रेमेडी गो थ्रू कर सकते हैं। आइए अब हम इस डेक से जानते हैं कि डिवाइन आपको आपके इस रिश्ते के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से आपके इस रिश्ते के लिए क्या मैसेजेस हैं। आइए जानते हैं डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या मैसेजेस हैं। डिवाइन आपको ये कहना चाहते हैं कि थोड़ा इंतजार कीजिए, ठीक है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो आप देखकर भी अनदेखा कर रहे हैं। रश में आकर ये डिसीजन मत लीजिए कि आपको अपने इस रिश्ते से आगे बढ़ना है। अपने इस रिश्ते के प्रति अपनी परसेप्शन को चेंज कीजिए। आप आज भी अपने पार्टनर से बहुत प्यार करते हैं। जितनी मैग्नेटिक अट्रैक्शन आपको अपने पार्टनर की तरफ फील होती है, उतनी ही आपके पार्टनर को भी फील होती है। तो अपने इस प्यार को आपको मारने की ज़रूरत नहीं है। इस रिलेशनशिप में एक नई शुरुआत हो सकती है, लेकिन उस नई शुरुआत को अपनी लाइफ में लाने के लिए आपको एक एडवेंचरस पाथ पर चलना होगा और वो रास्ता उतना आसान नहीं होगा। हो सकता है कि वो रास्ता आपके लिए बहुत ही अलग हो, हो सकता है कि वो रास्ता ऐसा हो जो आपने कभी ना सोचा हो, हो सकता है वो आपके बिलीफ सिस्टम से बिल्कुल ही डिफरेंट हो। तो उस रास्ते को आपको अपनाने की ज़रूरत है। जब तक आप एक्सेप्टेंस में नहीं आएंगे तब तक अंदरूनी शांति आपको नहीं मिलेगी। चीज़ें जिस तरह से हो रही हैं उसे आपको एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है। आप अपने थॉट प्रोसेस को अपने पार्टनर की एनर्जीज पर ज़बरदस्ती नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि उससे आपके इस रिश्ते के अंदर कोई भी पॉजिटिव चेंज नहीं होने वाला है। बस इस बात का ध्यान रखिए कि आप यूनिवर्स की तरफ को क्या प्रोजेक्ट कर रहे हैं। अगर आप नेगेटिविटी यूनिवर्स की तरफ को प्रोजेक्ट करेंगे, वही नेगेटिविटी आपके पार्टनर रिसीव करेंगे। अगर आपने इस रिलेशनशिप को सरेंडर कर दिया तो Aapke Partner भी इस रिलेशनशिप को सरेंडर कर देंगे और इस रिलेशनशिप में कोई भी पॉजिटिव बदलाव नहीं आ पाएंगे, ठीक है। तो अपने इस रिलेशनशिप में आप क्या यूनिवर्स की तरफ को प्रोजेक्ट कर रहे हैं उस पर आपका ध्यान होना चाहिए। आपको ये चीज़ समझनी होगी कि जितने भी अनवांटेड थॉट्स आते हैं ना, वो आपकी लाइफ को नेगेटिविटी की ओर धकेल रहे हैं। जब आप उन अनवांटेड थॉट्स पर एक लगाम लगा लेंगे तब आप नई अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ बढ़ पाएंगे। तब आपको उस सवाल का जवाब मिल जाएगा जो सवाल आप अक्सर मुझसे पूछते हैं, मैम हम क्या करें। अपनी आंखें बंद कीजिए और खुद से पूछने की कोशिश कीजिए कि इस रिश्ते में आप चाहते क्या हैं। अगर आपका दिल ये कहता है कि आपको अपने पार्टनर के साथ रहना है तो अपने इस रिश्ते को चांस दीजिए। और अगर आपका दिल कहता है, आपकी इंट्यूशन ये कहती है कि आपको अपने इस रिश्ते से आगे बढ़ना है, तो फिर आप मूव ऑन कर लीजिए। ये मैसेज आपके पार्टनर की तरफ से आया है। Aapke Partner आपको ये कहना चाहते हैं कि आज हो सकता है आप और Aapke Partner एक दूसरे से फिजिकली दूर हो, लेकिन स्पिरिचुअली आज भी आप दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। और आप दोनों को कोई एक दूसरे से अलग नहीं कर सकता है, ऐसा Aapke Partner का मानना है। वो ये चीज़ आपसे कहना चाहते हैं। देखिए, रिश्ते में जितनी चीज़ें समझ आ रही हैं वो तो यही दर्शा रही हैं कि Aapke Partner को आपसे दूर जाने पर आपके प्यार की रियलाइजेशन हो गई है, लेकिन उनकी लाइफ के अंदर कोई नेगेटिव पर्सन उनके साथ जुड़ा हुआ है जो Aapke Partner को डार्क एनर्जीज, ब्लैक मैजिक की ओर धकेल रहा है, Aapke Partner की एनर्जीज को बार-बार चेंज कर रहा है, ठीक है। तो अपने पार्टनर को इन एनर्जीज से बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये जो इमोशंस Aapke Partner के अंदर पनप रहे हैं वो उनके अंदर ही रह जाएंगे और आपको कभी उन इमोशंस को जीने का मौका ही नहीं मिलेगा। ओके, सो आई होप आज की रीडिंग से आपको अपने इस रिश्ते को लेकर कुछ क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.